हलो माई यूट्यूब फेमेली स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल राजिस्थानी रसोई में मैं हूँ कान्ता आज हम बनाएंगे सर्दी की स्पेशल पावभाजी बहुत ही सरल तरीका बताऊंगे मैं आपको घर पर पावभाजी बनाने का तो चलिए बन बनाना शुरू करते हैं सब्सक्राइब कीजिए राजिस्थानी रसोई चैनल को और बेल आइकन को दबाईए न्यू रेसिपी सबसे पहले देखने के लिए तो सबसे पहले हम भाजी के लिए सबजियां लेंगे तो हमने यहां लिए है चार मेडियम साइज के आलू हमने यहां मटर लिए है तीन हमने मेडियम साइज में खीरा लिया है एक छोटी लोकी लिए है आप चाहिए तो इसमें गाजर भी डाल सकते हैं फूल गोपी भी डा तो सबसे पहले हम म envelop को छोटि लेंगे उनके दाने निकालके उन्हें अलग बोई लेंगे और यहां हम खीरा, लोकी और आलू इनको अच्छेसे दो के, छिल के और रफली नको काट लेंगे यह हमने बीर्टी ली हैं इसे मेंश ग्रेड कर लोगे और यहां यह सारी सब्जियां हम चोप पढ़ लेंगे, एकदम बारी काट लेंगे इनको तो देखिए हमने यहां आलू, खीरा और लोकी को छेल के रफली काट लिया है और अच्छे से धो लिया है, यहां हमने प्याज भी बारी काट लिया है ं टमाटर को बारी काटा है, हरी मिर्ची, शीम्रा 2400 मिर्ची 930 नाजक रिणा ग्रेट के लिया है। और यहां हमने है अध्रक के ल्यागे है, लात लृक्ड गफार्च के लिया के लिए तो देखी सारी सब्जियां हमने इसमें डाल दी है और हम इसमें ठोडा पाने डालेंगे लगबक एक debt glass के करीब हमें पाने डालना है और इसमें हम डालेंगे एक चमच नमक ताकि यह सब्जयां जो है अच्छे से बोईल हो जाए और इसको अच्छे सेframes करके तीन से चार सिट्ट्याने तक हम इसे कुक करेंगे जब तक यह सबजी हमारी कुक हो रही है तब तक हम प्यास, ट्रमाटर, हरे मिर्ची को भून कर तयार करते हैं सबसे पहले हम इस कुकर को दूसरे बंडर पर रख देंगे और इदर हम एक कड़ा ही लेंगे सबसे पहले हम इसमें तेल डालेंगे दो चमज हमने इसमें तेल डाला है साथ हम इसमें बटर डालेंगे ताकि भाजी का टेस्ट बहुत अच्छा हो यह दे की बटर मेर्ट हो चुका है इसमें हम एक चोटा चमज जीरा डालेंगे जीरे को भून लेंगे और साथ ही इसमें ग्रेट की हुई अद्रग डाल देंगे अद्रग भून चुकी है अब इसमें हम प्याज डालेंगे और प्याज को हम हलका गुल्डन ड्राउन होने तक प्राई करेंगे यह देखिए प्याज हमारे भून चुके हैं अब इसमें हम डालेंगे हरी मिर्ची साथ ही इसमें डाल रही हैं शिम्ला मिर्ची और एक चम्मत छोटा हल्दी पाउडर और इनको कर देंगे अच्छे से मिक्स अब हम इसमें डालेंगे बीट रूट आप कोई भी सबजी बनाए तो उसकी ग्रेवी में आप बीट रूट जो है उसको पीस कर या ग्रेट करके डाल सकते हैं इसे सब्जी में बहुत अच्छा कलर आएगा और बीट रूट जो होती है वो गुनकारी होती है तो खाने में भी लाबदाइक होती है जो देखिए बीट रूट का कमाल कितना अच्छा कलर आया है इनको अच्छे से मिक्स करके एक-दू मिनिट के लीए हम इजे लगातर चलाते वे बहुण लेंगे इदेकिए हमने इनको भूण लिया है अब हम इसमें टमाटट डालेंगे और इनको अठ्षे से mix कर देंगे आप इसमें हम डालेंगे मतर मतर हमने पहले बोईल कर लिए थे इसलिए मतर हम सबसे last में डाल देंगे और इसको लगाता चलाते वे mix कर के इसमें हम डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर चाल छोटे चमच हमें लाल मिर्ची पाउडर डाला है और इसे निक्स कर देंगे इसको धकन लगा कि सब्सक्राइब को सोफ होने तक कुक करेंगे कुकर में चीटी भी आ चुकी है यह देखिए कुकर में प्रेशर निकल चुका है एक बड़ चेक करते हैं इस देखिए सबजी अच्छे से बॉल हो चुकी है और एक बड़ इसको भी चेक कर लेते हैं यह सबज हब हैसारी सोफ हो चुकी है अब हम एक मेशर लेंगे और इनस ब्रेशों को मेश करेंगे यह देखिए हमने साई सब्जी को मेश कर लिया है हमने इनका पानी निकाला नहीं था क्योंकि हमने पूरा पूरा पानी डाला था अगर आपसे पानी ज़्यादा डल जाता है तो कोई बात नहीं अब एक्स्ट्रा पानी निकाल के फिर मेश कर सकते हो और सोड़ा साई इसको भी हम मेश कर लिएगे अब हम इसमे नमक ड़लेंगे क्छी नमक यह द आल दिया था इसलिए हम बुएले ख्योंक नमक ड़लेंगे और यह इते उबली हुई सब्जीन हम सरी कढ़ाई में डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे अब हम इसे दो से तीन मिनट के लिए डखन लगा के कुप करेंगे तो देखें दो से तीन मिनट हो चुकी है एक बड़ चेक करते हैं भाजी को देखें गाड़ी हो गई है भाजी अब इसमें हम निम्गू का रस्टा लेंगे ि घराधनीय डालेंगे तक हराधनिय में बहुत ज़्यादा टाल रहे हूं क्योंकि मुझे बहुत पसंद आ हराधनीय पाव भाजी मसाला डाल देंगे लगबग एक चमच के करी में या डाला है और इसे हम मिक्स कर देंगे वाओ भाजी के बहुत अच्छी कुछ भूआ रही है और बहुत सुन्दर कलर आया है इसका बीड टूट ऐसे तो बच्चे खाते नहीं है लेकिन ऐसे आप खिलाएंगे तो उनको पता भी नहीं चलेगा और इसका टेस्ट कलर सब बहुत अच्छा आया है मैंने या फूल गो भी इसलिए नहीं डाली क्योंकि मेरे घर के कुछ मेंबर जो है वो फूल गो भी नहीं खाते हैं आप डाल सकते हैं देखिए भाजी हमारी बनकर तयार है तवा लिया है जब तक हमारा तवा गरम हो रहा है तब तक हम पाव को काट कर तयार करते हैं तीक हमने ये पाव लिये हैं उनको हम काट लेंगे वह इस पाव को हम बीच में कट लगाएंगे हमारा तवा गरम हो चुका है हम पाव को बटर में सेकेंगे तो हमने यहां बटर लिया है और इस तरह से हम इसको गोल घुमाते वे फ्रोड़ा सा पल्टे से प्रेस करेंगे और इस तरह से हम दूसरी साथ से भी से एक लेंगे हमें भोज जदा इसे नहीं सेखना है इसी तरह से हम दूसरा पाव भी सेख लेंगे इस देखिए दूसरा पाव भी सेख करते यार है इसको भी में प्लेट में निकाल देंगे गेस की फ्लेम को ओफ करेंगे देखिए पाव हमारे सिकर तयार है भाजी भी तयार है अब हम इसे सेर्व करेंगे यह देखिए चटपटिसी पाव भाजी बनकर तयार है मैंने बहुत सरल तरीका बताया है आपको पाव भाजी बनाने का इस तरह से आप भी बनाईए अपनी फेमिली को खिलाईए और अपने नोबो हम से शेर कीजिये